हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत हमारे YouTube channel Nimi G net पर। दोस्तों आज हम Higher Education में न्यू सिलेबस के अनुसार कुछ नए टॉपिक करने वाले हैं। इसके अंदर दोस्तों हम conventional and non conventional education यानी कि पारंपरिक और गैर पारंपरिक शिक्षा के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम नैतिक शिक्षा के बारे में पढ़ने वाले हैं और ओरिएंटल एजुकेशन जो है उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं oriental learning programme in India के बारे में। देखिए इससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ओरिएंटल लर्निंग प्रोग्राम होता क्या है। देखिए इसे हिंदी में समझा जाए तो हिंदी में इसको प्राच्य शिक्षा कहा जाता है। जैसे नाम से ही हमें पता चल रहा है कि जो हमारी पुरानी शिक्षा पद्धति थी उसके बारे में, और उसके अंदर हम क्या देखते थे दोस्तों, हमारी संस्कृति है, हमारा धर्म है और हमारा आचरण है, किस तरह से हम रहते थे, खाते पीते थे, हमारे जो भी रहन सहन था और हमारी संस्कृति थी उसके बारे में जो हम शिक्षा प्राप्त करते हैं उसे हम ओरिएंटल लर्निंग प्रोग्राम कहते हैं। और भारत के अंदर देखिए वैसे तो काफ़ी तरह के एजुकेशनल प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, लेकिन अपनी संस्कृति को बचाने के लिए भी काफ़ी तरह के प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं जिनको हम ओरिएंटल लर्निंग प्रोग्राम कहते हैं। अब देखिए इसमें थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप चाहे तो यहाँ पे इंग्लिश में पढ़ सकते हैं दोस्तों, और किसी को अगर हिंदी समझ में आती है तो वो यहाँ से हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। मैं आपको इसका बिल्कुल आसानी से मतलब समझा देता हूँ, इसका मतलब क्या होता है। देखिए ओरिएंटल अध्ययन के अंदर क्या होता है, इसके अंदर हम अपनी संस्कृति है, भाषा और लोगों, इतिहास और पुरातत्व की जो चीज़ें होती हैं उनके बारे में सोचने समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हम बात करके चले, संस्कृत जो भाषा है हमारे इंडिया की वो आज के टाइम में बहुत कम होती हुई जा रही है, लेकिन कई ऐसे इंस्टीट्यूट है जो इसे बचाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी तरफ हम अंग्रेज़ी की बात करें तो ये दिन ब दिन बढ़ती हुई जा रही है। तो इस समय में हमें अपनी भाषाओं और संस्कृतियों को बचाने की काफ़ी आवश्यकता है। और आज के टाइम में आपने देखा होगा कि जो बच्चे हैं, बच्चे खेल खेलते थे पहले, वो भी धीरे-धीरे विलुप्त होते हुए जा रहे हैं। तो अपनी भाषा, संस्कृति, इतिहास और पुरातत्व को बचाने के लिए जो एजुकेशन ली जाती है उसे हम ओरिएंटल अध्ययन कहते हैं। इसमें क्या होता है दोस्तों, हर देश अपने हिसाब से ओरिएंटल लर्निंग प्रोग्राम चलाता है। जैसे कि यहाँ पे हम बात करें traditional oriental study in Europe are today generally focus on the discipline of Islamic study, यानी कि हर देश का जो क्षेत्र है वो अलग-अलग होता है। और दूसरी तरफ हम बात करें while the study of China specially traditional China, ये ट्रेडिशनल चाइना के ऊपर फोकस कर रहे हैं। तो हर जो देश है वो उनका फोकसिंग एरिया अलग होता है। दोस्तों अब बात करते हैं जैसे इंडिया के अंदर ओरिएंटल लर्निंग प्रोग्राम चल रहे हैं उनकी क्या खास बात है और वो किस चीज़ के ऊपर फोकस कर रहे हैं। यहाँ पे आप इंग्लिश में पढ़ सकते हैं आप पढ़ना चाहे तो, और मैं आपको हिंदी में भी दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए।
ये देखिए, ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट विशेष रूप से इंडोलॉजिकल अध्ययन के लिए समर्पित संस्थान है। यानी कि इंडिया के अंदर एक ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वो किसके ऊपर फोकस कर रहा है? ज़्यादातर इंडोलॉजिकल अध्ययन के ऊपर अध्ययन कर रहा है। तो ये इसके अंदर काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। और इसके अंदर क्या है दोस्तों कि इसके अंदर हम इंडोलॉजी अपने सभी पहलुओं में संस्कृति के अध्ययन का विज्ञान है, यानी कि जो हमारी संस्कृति है उसका अध्ययन करने का जो विज्ञान है उसे हम क्या कहते हैं? इंडोलॉजी कहते हैं। ये हमें ध्यान रखने वाली ज़रूरी चीज़ है दोस्तों, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आ सकता है कि इंडोलॉजी क्या है। और जैसे कि आज आपने देखा होगा कि गुरुकुल प्रणाली और प्राचीन विश्वविद्यालय जैसे नालंदा और तक्षशिला धीरे धीरे गायब होते हुए जा रहे हैं, तो इनके बचाने के लिए ये संस्था शुरू की गई है। और इसके अंदर दोस्तों मुख्य रूप से क्या किया जाता है, ये जो ओरिएंटल लर्निंग प्रोग्राम के जितने भी इंस्टीट्यूट वगैरह हैं उनके अंदर क्या किया जाता है, इन संस्थाओं के काम में प्रमुख रूप से प्राच्य और संस्कृति जैसे दुर्लभ भाषाओं की दुर्लभ पांडुलिपियों को एकत्रित करना, यानी कि उनके जो भी नोट्स वगैरह बना रखे हैं, जो बुक्स वगैरह बना रखे हैं, जो बहुत पुरानी उनके अंदर काफ़ी एजुकेशन दी हुई है, उनको एकत्रित करना और उनको सही तरीके से संभाल के रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सब काम करते हैं। और दोस्तों ये माना भी जाता है कि हमारे जो प्राचीन ग्रंथ है, प्राचीन जो भी पांडुलिपि, पांडुलिपि मतलब यानी, यानी कि जो भी हमारी बुक्स वगैरह है बहुत पुरानी, उनके अंदर बहुत ज़्यादा एजुकेशन दी हुई है और आज जो भी हम साइंटिफिक कार्य कर रहे हैं वो चीज़ें उनके अंदर ऑलरेडी लिखी हुई है। बहुत से हमें ऐसे उदाहरण देखने को मिले हैं जिनमें हमें पता चला है कि जो भी हम वैज्ञानिक कार्य कर रहे हैं तो उनके बारे में बहुत साल पहले ही बता दिया गया था। तो वो हमें पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, और उनको संरक्षित करना, बचा के रखना भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब दोस्तों बात करते हैं कि ओरिएंटल लर्निंग प्रोग्राम के कुछ इंस्टीट्यूट है इंडिया के अंदर, वो कौन-कौन से हैं। शायद इसमें से एक क्वेश्चन आ जाए कि निम्नलिखित में से कौन सा ओरिएंटल लर्निंग प्रोग्राम नहीं चला रहा और या चला रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिस्ट दी हुई है, जैसे कि Adyar library and research centre, Asiatic society, और फिर है भांडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट। ये यहाँ पे पूरी की पूरी लिस्ट दी हुई है दोस्तों, आप ये पढ़ सकते हैं। आप एक बार इनको देख ज़रूर लेना दोस्तों, क्या पता इनमें से कोई क्वेश्चन आ जाए। और टोटल जैसे कि यहाँ पे सत्रह दी हुई है, सत्रह की सत्रह आप यहाँ पे पढ़ लेना, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों बात आती है हमारी पारंपरिक और गैर पारंपरिक शिक्षा, यानी कि conventional and non conventional education. अब देखिए इसका मतलब क्या होता है, पारंपरिक और गैर पारंपरिक प्रशिक्षण के संयोजन की प्रणाली से ही शिक्षण गतिविधि सुचारू रूप से हो सकती है। चलिए हम इसे आसानी से समझने की कोशिश करते हैं ये क्या कह रहा है।
यह पारंपरिक का अर्थ है शिक्षा कक्षा नियमित संस्थान में शिक्षा प्राप्त करना। यानी कि पारंपरिक क्या है दोस्तों, जिस तरीके से हम एजुकेशन लेते हुए आ रहे हैं, किसी इंस्टीट्यूट के अंदर जाए, स्कूल के अंदर जाए, वहाँ पे हम स्टडी करें, वहाँ पे एक टीचर है वो हमें पढ़ाए, तो उसे हम क्या कहेंगे, पारंपरिक शिक्षा यानी कि कन्वेंशनल एजुकेशन कहेंगे। और गैर पारंपरिक के अंदर क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर जैसे हम कुछ काम कर रहे हैं, काम करते करते एजुकेशन ले रहे हैं, जैसे कोई नौकरी कर रहा है और उसके साथ साथ पढ़ रहा है। जैसे कि हम बात करें इग्नू के अंदर डिस्टेंस एजुकेशन के काफ़ी प्रोग्राम चल रहे हैं, उसके अंदर स्टूडेंट क्या करते हैं कि वो साथ के साथ जॉब भी करते हैं और अपनी स्टडी भी चलाते हैं, तो इसे हम क्या कहेंगे, गैर पारंपरिक एजुकेशन कहेंगे। और इन दोनों के अंदर काफ़ी अंतर आ जाता है दोस्तों, और वो अंतर हम देखेंगे कि क्या-क्या फ़र्क आता है इन दोनों तरह की एजुकेशन के अंदर। और देखिए इसके अंदर और भी काफ़ी तरह की बातें दी हुई है। भारत में गैर पारंपरिक शिक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत ऐसी शिक्षा प्रणाली को शामिल किया जाता है जिसमें स्कूली शिक्षा, ट्यूशन, कोचिंग, गोष्ठी, सेमिनार इत्यादि के माध्यम से शिक्षा की गुणवत्ता के साथ साथ कौशल शिक्षा आधारित रोजगार परक शिक्षा की ओर ध्यान दिया जाता है। अब देखिए गैर पारंपरिक शिक्षा के अंदर इंडिया के अंदर क्या किया जाता है दोस्तों, उसके अंदर इस तरह की एजुकेशन दी जाती है कि बच्चा अपने रोज़गार के साथ साथ ऐसी एजुकेशन ले सके, वो ट्यूशन हो चाहे कोचिंग हो चाहे गोष्ठी सेमिनार हो या किसी भी तरह से इस तरह की कोचिंग ले सके जिससे उसे आगे अच्छा रोज़गार मिल सके। तो इसमें काफ़ी तरह की बातें दी हुई है दोस्तों, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि जो गैर पारंपरिक शिक्षा है वो आजकल हम website, portal, blog, YouTube, conference वगैरह से ले रहे हैं। और अब बात करते हैं दोस्तों इन दोनों के अंदर क्या फ़र्क आता है, इनकी मेन इंपॉर्टेंट बातें क्या है। सबसे पहले हम बात करते हैं पारंपरिक शिक्षण यानी कि कन्वेंशनल एजुकेशन की। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, यह मूल रूप से निष्क्रिय शिक्षा है जहां बच्चा शिक्षक को सुनता है, शिक्षक से मिले निर्देशों का पालन करता है। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, जो हमारी पारंपरिक शिक्षा होती है, जैसे स्कूल के अंदर जाते हैं तो उसके अंदर जो भी टीचर हमें बताएगा बच्चा उसी का ही अनुसरण करेगा, उसी अनुसार वो पढ़ेगा और उनके अलावा वो कुछ ज़्यादा करने की कोशिश नहीं करेगा। तो इसे हम क्या कहेंगे, निष्क्रिय शिक्षा कहेंगे। इसके अंदर बच्चा जो है वो ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता, वो निर्देशों के अनुसार चलता है। और इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, छात्रों को ज्ञान, कौशल और अनुभव प्रदान किया जाता है। जो टीचर है वो अपने अनुभव बताएगा और उनको बताएगा कि किस तरह से हम अपनी शिक्षा को और अपने हुनर को ज़्यादा अच्छे तरीके से बिल्डअप कर सकते हैं। और उसके अलावा यहाँ विद्यार्थी सहकर्मी निरंतर संपर्क में रहते हैं। इसमें क्या होता है दोस्तों, जो स्टूडेंट है, स्टूडेंट अपने दोस्तों के साथ निरंतर संपर्क में रहता है, उनसे बातचीत कर सकता है, अच्छे से अपनी स्टडी कर सकता है। शिक्षक द्वारा नियंत्रण और मूल्यांकन। अब इस दौरान क्या होता है दोस्तों, जो भी हम पढ़ रहे होते हैं उसका मूल्यांकन करता है। जैसे मूल्यांकन का मतलब हमारे टेस्ट वगैरह लिए जाते हैं समय समय पर और हमें पता चलता है कि हमें कितना कुछ आया और कितना हमें इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। उसके बाद है दोस्तों हमारे पास गैर पारंपरिक शिक्षा। अब देखिए गैर पारंपरिक शिक्षा के अंदर क्या होता है, यह सक्रिय शिक्षण है जो स्वतंत्र रूप से चलता है, अपना कार्य चुनता है, किस गति से यह किया जा सकता है। शिक्षक यदि कोई हो तो सुविधा हो जाती है। अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर हम बिल्कुल फ्रीडम होती है हमारे पास, हम जब चाहे जिस तरह से चाहे एजुकेशन ले सकते हैं। जैसे कि यूट्यूब से पढ़ सकते हैं, किताब से पढ़ सकते हैं, ऑडियो सुन सकते हैं, और चाहे तो किसी जो टीचर है उससे हम बात करके उनसे भी हम अपनी एजुकेशन ले सकते हैं। ये बिल्कुल फ्रीडम होती है दोस्तों इसके अंदर। यहाँ छात्रों का सामान्य विकास होता है और वह मॉड्यूल को सीखने में पर्याप्त ज्ञान प्राप्त कर लेता है। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, नॉर्मल तरीके से विकास होता है, इसमें कोई सिस्टमेटिक ढंग नहीं होता, नॉर्मल तरीके से इसमें हमें एजुकेशन मिलती है। उसके बाद यहाँ सीमित सहकर्मी संपर्क में रहते हैं। अब जब हम डिस्टेंस एजुकेशन में होते हैं तो कोई स्टूडेंट कहाँ से, कोई कहाँ से, कोई कहाँ से, हमें नहीं पता चलता, कुछ ही लोगों के संपर्क में हम रहते हैं। उसके बाद में आत्म नियंत्रण और आत्म मूल्यांकन, इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, हमें खुद स्टडी करनी होती है कि हमें खुद समझना पड़ता है कि हमें कितने घंटे पढ़ना है, कब नहीं पढ़ना, और हमें खुद ही देखना पड़ता है कि हमें कितना कुछ आ गया और कितनी कुछ हमें कमी है। तो ये कुछ मेन इंपॉर्टेंट बातें दोस्तों conventional and non conventional education के अंदर। अब दोस्तों अब बात आती है हमारे पास वैल्यू एजुकेशन, यानी कि नैतिक शिक्षा के बारे में बात आती है। अब देखिए नैतिक शिक्षा का मतलब क्या होता है। नैतिक शिक्षा वह प्रक्रिया जिसके माध्यम से लोग दूसरों में नैतिक मूल्यों का संचार करते हैं। यानी कि इसका मतलब ये है दोस्तों कि वैल्यू एजुकेशन का मतलब ये है कि हम इस तरह की शिक्षा दें जिससे बच्चों में अच्छा आचरण हो सके, जो वो दूसरों की रिस्पेक्ट कर सके और उसे अपनी सोसाइटी के बारे में पता चल सके कि क्या सही है क्या गलत है, उसे अपने धर्म के बारे में और उसे कर्म के बारे में पता चल सके कि क्या काम करना अच्छा रहता है और क्या काम हमें नहीं करना चाहिए, दूसरों की हेल्प करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हमें पता चलता है। और यह कार्य दोस्तों अपने घर में हो सकता है, विद्यालय में, मंदिर में, जेल में भी हो सक हो सकता है और किसी सामाजिक संस्थान जैसे पंचायत भवन इत्यादि में भी हो सकता है। और अगर आपको याद हो तो दोस्तों हमारा जैसे एट्थ और नाइन्थ क्लास में ये एक सब्जेक्ट भी हुआ करता था फिजिकल एजुकेशन, उसके अंदर ये टॉपिक आता था नैतिक शिक्षा। और इसके अंदर और भी कई चीज़ें हैं दोस्तों, जैसे हम बात करते हैं यहाँ पे आप अगर पढ़ना चाहें तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, काफ़ी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। उसके बाद जैसे कि नैतिक शिक्षा को सामान्यतः व्यापक रूप से ग्रहण किया जाता है, इसके अंतर्गत निम्नलिखित चीज़ें आती हैं वो देखते हैं। इसके इसके अंदर एक तो हमारा शारीरिक स्वास्थ्य का प्रशिक्षण, यानी कि इसके अंदर हमें ये बताया जाता है कि हमें अपने शरीर को किस तरह से सही रखना है, क्या हमें खाना है, किस तरह से खाना है और किन चीज़ों से हमें परहेज़ करना चाहिए, ये चीज़ें बताई जाती है। इसके अंदर मानसिक विकास किया जाता है हमारा। शिष्टाचार या शुद्ध आचार विचार, इसके अंदर हमें ये बताया जाता है कि हमें किस तरह से दूसरों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, कैसे बोलना चाहिए और क्या आचरण हमें करना चाहिए, ये सारी चीज़ें इसके अंदर बताई जाती है।
और इसके अलावा जैसे ये धार्मिक प्रशिक्षण के नागरिक अधिकार एवं कर्तव्य, यानी कि हमें ये भी बताया जाता है कि हमारे क्या-क्या कर्तव्य हैं हमारे समाज के प्रति और हमारे धर्म के प्रति। और, और इसके अंदर जैसे कि नैतिक शिक्षा की आवश्यकता, आवश्यकता क्यों है ये भी हमें पता होना चाहिए दोस्तों। इसमें एक तो चरित्र का निर्माण, चरित्र यानी कि हमारा जो करेक्टर है उसके निर्माण के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद में उचित मूल्यों का समावेश, उसी उचित मूल्यों का मतलब है कि हमारे अंदर काफ़ी गंदी चीज़ें भी आ सकती हैं, तो उनको निकालने के लिए और अच्छी चीज़ें बिल्टअप करने के लिए वो ये चीज़ की जाती है। दोस्तों इसके अंदर यही है कि नॉर्मल चीज़ें हैं नैतिक शिक्षा के अंदर। इसके अंदर शायद मेरे को ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है आपको, अगर फिर भी आप चाहें तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, ये पूरा का पूरा नोट्स हमने दिया हुआ है, यहाँ पे ये पढ़ सकते हैं। अच्छे आगे भी है जैसे हमारे पास अच्छे गुणों व आदतों का निर्माण, सारी वही चीज़ें है दोस्तों, बिल्कुल नॉर्मल है। तो दोस्तों आज के ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक थे। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल Nimi G net पर। दोस्तों आज हम Higher Education का टॉपिक करने वाले हैं। देखिए पहले इसमें दो से तीन क्वेश्चन आते थे और अब की बार इसमें कितने क्वेश्चन आएंगे वो हम अच्छे से नहीं कह सकते, क्योंकि पहले क्या था कि Higher Education के साथ में पॉलिटी का टॉपिक भी ऐड था, लेकिन ऐड तो अभी भी है वो। और दिसंबर 2018 में और जून 2019 के अंदर पॉलिटी से क्वेश्चन बहुत कम आए थे, ना के बराबर क्वेश्चन आए थे, उनमें से बिल्कुल ना के बराबर क्वेश्चन आए थे। तो इस हिसाब से हम नहीं कह सकते कि Higher Education में अब भी पहले की तरह दो से तीन क्वेश्चन आएंगे या पांच क्वेश्चन आएंगे, कितने क्वेश्चन आएंगे ये हम अच्छे से नहीं कह सकते। हाँ, लेकिन Higher Education में अब की बार कुछ टॉपिक ऐड हुए हैं नए सिलेबस के अंदर, तो हमें इन सभी टॉपिक को करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम प्राचीन भारत में शिक्षा और अंग्रेज़ों के टाइम में किस तरह से हमारी शिक्षा होती थी उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं प्राचीन भारत में शिक्षा, यानी कि पुराने समय में हमारी शिक्षा किस तरह से होती थी राजा महाराजाओं के टाइम में। देखिए उस टाइम जो ज़्यादातर शिक्षा होती थी वो गुरुकुल के अंदर होती थी। गुरुकुल क्या होता था हम देख लेते हैं। एक ऐसे विश्वविद्-, एक ऐसे विद्यालय जहां विद्यार्थी अपने परिवार से दूर रहकर गुरु के परिवार का हिस्सा बनकर शिक्षा प्राप्त करते थे। दोस्तों पहले क्या होता था कि जो बच्चे थे वो जो टीचर है उसी के पास में रहते थे, गुरुकुल होता था एक, जैसे विद्यालय कह सकते हैं हम, वहीं पे वो रहते थे, वहीं खाते पीते उठते बैठते सोते जागते सब कुछ वो वहीं पे करते थे और वहाँ पे अपनी शिक्षा ग्रहण करते थे। और वहाँ पे क्या था दोस्तों, वो लोग क्या है कि दस दस साल आठ आठ साल पता नहीं कितने कितने साल वहाँ पे रहते थे अपनी शिक्षा के अनुसार। और आज के टाइम में देखें तो उनको हॉस्टल हम मान लेते हैं, हॉस्टल में रहते लोग, कॉलेज वगैरह में रह के वहीं स्टडी कर दे करते हैं।
लेकिन उनकी शिक्षा में और आज की जो शिक्षा है वो काफ़ी डिफरेंस है। आज के टाइम में टेक्नोलॉजी आ गई है। और इसमें देखिए, इसमें और क्या है, भारत में, भारत के प्राचीन इतिहास में ऐसे विश्वविद्यालय का बहुत महत्व था। प्रसिद्ध आचार्यों के गुरुकुल में पढ़े हुए छात्रों का सब जगह बहुत सम्मान होता था। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं दोस्तों क्या था, कैसे था और किन किन ने शिक्षा ली। और इसमें जो कुछ ध्यान देने वाली बात है जहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं वो ये है कि प्रा-, प्राचीन भारत के गुरुकुल के अंतर्गत तीन प्रकार की शिक्षा संस्थाएं थी। क्या थी वो देखते हैं हम। एक था गुरुकुल, जहाँ विद्यार्थी आश्रम में गुरु के साथ रहकर विद्या अध्ययन करते थे। फिर है परिषद, जहाँ विशेषज्ञों द्वारा शिक्षा दी जाती थी, यहाँ पे उनको रहने की आवश्यकता नहीं थी। और उसके बाद में है तपस्थली, जहाँ बड़े-बड़े सम्मेलन होते थे और सभाओं तथा प्रवचनों से ज्ञान अर्जन होता था। ठीक है, और उसके बाद में एक और भी कई चीज़ें हैं जैसे गुरुकुल के अंदर, इसके अंदर क्या है कि भारत के गुरुकुल आश्रमों के आचार्य को उपाध्याय और प्रधान आचार्य को कुलपति या उप-, महा उपाध्याय कहा जाता था। ठीक है, ये चीज़ आपको थोड़ा ध्यान में रखना ज़रूरी है, हो सकता है इसमें से क्वेश्चन आ जाए। और उसके बाद में जैसे गुरुकुल में किस प्रकार छात्रों को विभाजित किया जाता था ये भी हम देख लेते हैं। वासु, जिन्हें वासु कहा जाता था वो क्या होता था, 24 साल की उम्र तक जो शिक्षा प्राप्त करते थे उन्हें हम वासु कहते थे। उसके बाद जो 36 साल की उम्र तक शिक्षा प्राप्त करते थे उनको हम रुद्र कहते थे। और फिर आदित्य, 48 साल तक की शिक्षा प्राप्त करने वाले को आदित्य कहा जाता था। तो दोस्तों ये कुछ मेन मेन पॉइंट है, शायद यहाँ से कोई क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि ये जो गुरुकुल का टॉपिक है ये अभी नया ऐड हुआ है। एंशिएंट इंडिया के अंदर किस तरह से शिक्षा होती थी उसके बारे में टॉपिक ऐड हुआ है, तो यहाँ से आप बेसिक चीज़ पढ़ सकते हैं गुरुकुल के बारे में। और अब बात करते हैं दोस्तों अंग्रेज़ों के समय में भारत में शिक्षा किस तरह से थी और उस दौरान क्या-क्या समिति वगैरह क्या बना, क्या कॉलेज बने, उनके बारे में हम बात करते हैं। देखिए, अंग्रेज़ों के द्वारा भारत में शिक्षा के विकास, विकास की शुरुआत 1781 में वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा कलकत्ता मदरसे की स्थापना से हुई। ठीक है, यहाँ है। इसका उद्देश्य मुस्लिम कानूनों तथा इससे संबंधित अन्य विषयों की शिक्षा देना था। इसके उपरांत 1791 में जोनाथन डक्कन के प्रयासों से बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की गई, जिसका उद्देश्य हिंदी विधि का दर्शन का अध्ययन करना था। ठीक है, और उसके बाद में जैसे और भी काफ़ी चीज़ें हैं दोस्तों, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, बिल्कुल आसान भाषा में हिंदी में यहाँ पे दिया हुआ है। इनमें जो मेन मेन बातें हैं वो आप याद रख सकते हैं कि जैसे सबसे पहले कौन से कॉलेज की स्थापना हुई थी और उन जो कॉलेज हुए थे उनमें क्या किस तरह की शिक्षा दी जाती थी, इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों हमारे पास आता है चार्टर अधिनियम आता है। इसमें से क्वेश्चन आए हैं पहले अलग एग्जाम के अंदर आए, यूजीसी नेट में तो नहीं आए, लेकिन फिर भी हमें करना ज़रूरी है। इसका मतलब क्या था दोस्तों, वैज्ञानिक ज्ञान का प्रसार करना था इस चार्टर अधिनियम का। ईसाई मशीनरियों को देश में अपने धर्म का प्रचार करने की अनुमति दी गई थी। देखिए अंग्रेज़ लोग जब आए थे शिक्षा लेके हमारे पास, तो उनका एक मकसद था, वो था कि अपने जो ईसाई मशीनरी है यानी कि अपने धर्म का प्रचार प्रसार करना, और प्लस में उनको जो लोग चाहिए काम करने के लिए लोग चाहिए थे, इसलिए वो शिक्षा देना चाहते थे, ना कि रियल में हमें शिक्षित नहीं करना चाहते थे। और 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज स्थापित किया गया। उसके बाद 1855 में प्रेसिडेंसी कॉलेज बना, जो 2010 में प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय बन गया। तो ये भी इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। आगे दोस्तों हमारे पास लॉर्ड मैकाले की शिक्षा प्रणाली 1835 ईस्वी में। यह भारत में शिक्षा प्रणाली की स्थापना का एक प्रयास था, जिसमें समाज को केवल उच्च वर्ग को अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा प्रदान करने की बात कही गई थी। इसमें कहा गया था कि जो समाज के उच्च वर्ग के लोग हैं केवल उन्हीं को अंग्रेजी शिक्षा देनी चाहिए, और फारसी की जगह अंग्रेजी को न्यायालयों की भाषा बना दिया गया। और क्या था दोस्तों कि इसके अंदर जो अंग्रेजी पे बहुत ज़्यादा जोर देने लग गए और जो लैंग्वेज थी फारसी थी उर्दू थी उनको बहुत कम कर दिया गया। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि किस शिक्षा प्रणाली के अंदर अंग्रेजी शिक्षा पर बहुत जोर दिया गया था और फारसी की जगह न्यायालयों में अंग्रेजी शिक्षा को बदला गया था। तो इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, थोड़ा आप देख लेना दोस्तों, यहाँ पे कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ये हिंदी में दिया हुआ है। और उसके बाद है दोस्तों वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन के अंदर। इसे भारत में अंग्रेजी का शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। इसमें जनता में शिक्षा के प्रसार की जिम्मेवारी राज्य को सौंपने की बात कही थी। इसमें कहा गया था कि शिक्षा का जो प्रसार है वो राज्य द्वारा करना चाहिए, उसके भी अधिकार होने चाहिए। और इसके अंदर जैसे और क्या है, इसने उच्च शिक्षा हेतु अंग्रेजी माध्यम और स्कूल शिक्षा के लिए देसी भाषा माध्यम की वकालत की। इसने क्या कहा था कि उच्च शिक्षा Higher Education के लिए अंग्रेजी होनी चाहिए और जो नीची एजुकेशन है, जो बेसिक माध्यमिक एजुकेशन है, उसके लिए हमारी जो देसी भाषाएं हैं उनका उपयोग करना चाहिए। यानी कि जो जो कमीशन आयोग वगैरह जो भी बने, समिति बने, तो हर किसी के अपने अपने विचार थे, तो ये हमें थोड़ा ध्यान में रखना ज़रूरी है। और उसके बाद है दोस्तों हंटर आयोग अठारह सौ बयासी तिरासी के अंदर।
इस आयोग का गठन डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षा अध्यक्षता में अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच के तहत विकास की समीक्षा हेतु किया गया था। इसमें जो मुख्य बातें हैं वो देख लेते हैं दोस्तों। इसने प्राथमिक और सेकेंडरी शिक्षा में सुधार व प्रसार में सरकार की भूमिका को महत्व दिया। शिक्षा के नियंत्रण की जिम्मेवारी जिला और म्यूनिसिपल बोर्डों को देने की बात कही गई थी। तो यहाँ पे ये एक दो बातें हैं इम्पोर्टेंट है इसके अंदर। और उसके बाद में दोस्तों सैंडलर आयोग, अब देखिए इसमें क्या था, इसमें था कि इसके सुझाव क्या थे वो हम देख लेते हैं। बारह वर्षीय स्कूल पाठ्यक्रम, यानी कि इन्होंने बारह सालों के लिए एक स्कूल का पाठ्यक्रम तैयार किया था। तीन वर्षीय डिप्लोमा, तीन वर्षीय डिग्री पाठ्यक्रम इंटरमीडिएट के बाद, और विश्वविद्यालयों को केंद्रीकृत प्रणाली के अंदर रखने की बात कही गई थी इसके अंदर। और इसमें क्या कहा गया था दोस्तों, प्रयोगात्मक वैज्ञानिक और तकनीकी शिक्षा हेतु सुविधाओं में वृद्धि, शिक्षकों के प्रशिक्षण और महिला शिक्षा का सुझाव दिया गया था। अब ये भी आ सकता है दोस्तों, महिला शिक्षा का सुझाव किस आयोग के अंदर दिया गया था सबसे पहले, तो वो है दोस्तों सैंडलर आयोग। और आगे है दोस्तों, आगे हमारे पास हर्टोग आयोग उन्नीस सौ उनतीस के अंदर। इसके अंदर क्या कहा गया था कि शिक्षा संस्थानों के अंधाधुंध वृद्धि के कारण शिक्षा स्तर में आई गिरावट की समीक्षा करने के लिए फिलिप हर्टोग की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया। इस समिति के क्या-क्या सुझाव थे वो हम देख लेते हैं। इसमें कहा गया था कि समिति ने प्राथमिक शिक्षा के महत्व पर बल दिया था। इसने क्या था, प्राथमिक शिक्षा जो होती है उस पर ज़्यादा बल दिया था, लेकिन अनिवार्यता या शीघ्र प्रसार को अनुचित बताया था। और इसने कहा था कि वो थोड़ी इम्पोर्टेंट होनी चाहिए लेकिन अनिवार्य नहीं होनी चाहिए, सभी के लिए मजबूरी नहीं करनी चाहिए कि ये आपको करनी ही करनी है। और उसके बाद इन्होंने कहा था केवल समर्पित विद्यार्थियों को ही उच्चतर एवं उच्च शिक्षा के लिए पढ़ने की अनुमति देनी चाहिए। और उसके बाद था जैसे कि जबकि सामान्य स्तर के विद्यार्थियों को आठवीं कक्षा के पश्चात व्यावसायिक कार्यक्रम में दाखिला लेनी चाहिए। इसने कहा था कि जो केवल जो विद्यार्थी सीरियस है पढ़ने के लिए तो उनको ही केवल उच्च शिक्षा लेनी चाहिए, और जो विद्यार्थी सामान्य है, नॉर्मल है, उनको आठवीं कक्षा के बाद व्यावसायिक शिक्षा लेनी चाहिए जिससे वो अपना रोज़गार चला सके। ये बात भी इसकी सही थी। और उसके बाद दोस्तों मूल शिक्षा की वर्धा योजना उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर आई थी। इसके अंदर क्या था, इसके अंदर था कि मूल उद्देश्य, मूल उद्देश्य इसका क्या था, गतिविधियों के माध्यम से शिक्षा प्राप्त करना था। इसका उद्देश्य था कि जो लोगों को, स्टूडेंट को प्रैक्टिकली ज़्यादा सिखाया जाए, उससे उनको ज़्यादा अच्छी शिक्षा प्राप्त होगी। पाठ्यक्रम के आधार दस्तकारी को सम्मिलित किया जाए, यानी कि जो हमारा शिक्षा थी उसके अंदर दस्तकारी को शामिल किया जाए ताकि लोग हाथ के द्वारा अपना कोई काम करके अपना अच्छा रोज़गार प्राप्त कर सके।
और उसके बाद था राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था के प्रथम सात वर्ष निःशुल्क एवं अनिवार्य होने चाहिए। यानी कि इसने कहा था कि जब हम शिक्षा लेते हैं तो सात साल तक हमारी शिक्षा अनिवार्य और निःशुल्क यानी कि फ्री और अनिवार्य होनी चाहिए। और उसके बाद में क्या क्या था कि शिक्षा मातृभाषा में होनी चाहिए, कि यानी कि जो सात साल तक हम शिक्षा लेंगे शुरू के, वो हमारी मातृभाषा में होनी चाहिए। कक्षा दो से सात तक की शिक्षा का माध्यम हिंदी होना चाहिए। अंग, अंग्रेजी भाषा में शिक्षा कक्षा आठ के पश्चात ही देनी चाहिए। ये सभी किसके सुझाव थे दोस्तों? ये थे हमारे मूल शिक्षा की वर्धा योजना उन्नीस सौ सैंतीस के सुझाव थे। और उसके बाद में जैसे इसके अंदर प्रवेश के नियम अत्यंत कठोर होने चाहिए। किसमें होने चाहिए? विश्वविद्यालय शिक्षा में सुधार के लिए विश्वविद्यालय प्रवेश के नियम अत्यंत कठोर होने चाहिए। यहाँ पे हम देख सकते हैं दोस्तों, विश्वविद्यालयों में एडमिशन लेने की जो प्रक्रिया थी वो कहीं ना कहीं कठोर होती हुई जा रही थी। हमने दो तीन बार ये चीज़ पढ़ ली है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के अंग्रेज़ों के टाइम में चलने वाले कुछ समिति, कुछ आयोग, कुछ अधिनियम जो शिक्षा पर लागू हुए थे। तो दोस्तों आप एक बार दोबारा इन सभी को पढ़ सकते हैं, आप चाहे तो नोट्स बना सकते हैं। मे भी इनमें से एक दो क्वेश्चन आने की संभावना है, शायद इनमें से कोई क्वेश्चन आ जाए, तो प्लीज़ आप एक बार इसको पढ़ना ज़रूर। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi g net पर। दोस्तों आज हम Higher Education के अंदर स्वतंत्रता के बाद भारत में बनी कुछ शिक्षा समिति और आयोग के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आज तक आए हैं और जून 2019 और दिसंबर 2018 में भी इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आए हैं। तो इस वीडियो का पूरा देखना, ध्यान से देखना, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और इसके अंदर हम आपको दिखाएंगे दोस्तों कि जून 2019 के अंदर किस तरह के क्वेश्चन आए थे और किस तरह से हमें उनको करना है। तो आज इन आयोग और समितियों को करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना। चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की। इसे दोस्तों राधा कृष्ण आयोग भी कहा जाता है। यहाँ पे एक चीज़ दोस्तों आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, ये यूजीसी नहीं है दोस्तों, ये यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन है, यूईसी है। कई लोग इसमें कंफ्यूजन हो जाते हैं, वो सोचते हैं कि ये यूजीसी की बात कर रहे हैं। नहीं दोस्तों, ये यूईसी की बात चल रही है, यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन की। इसमें देख लेते हैं क्या खास बात है। भारत सरकार द्वारा नवंबर 1948 में भारतीय विश्वविद्यालय शिक्षा की अवस्था पर रिपोर्ट देने के लिए नियुक्त किया गया था। यानी कि भारतीय विश्वविद्यालय शिक्षा की अवस्था पर क्या स्थिति है उनकी, उसकी रिपोर्ट देने के लिए राधा कृष्ण आयोग या फिर विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग को नियुक्त किया गया था। ये क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों। और ये क्या था दोस्तों, यह स्वतंत्र भारत का पहला शिक्षा आयोग था। ये चीज़ हमें ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
और इसके बाद कुछ इसके जो लक्ष्य जांच थी वो इस प्रकार है, वो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। जैसे कि उच्च शिक्षा के लक्ष्यों को निर्धारित करना, उच्च शिक्षा के विषय में अपनी राय देना, उच्च शिक्षा के शिक्षण स्तर को बढ़ाना। तो यहाँ पे इनके कुछ जांच के स्तर थे वो यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी के सभी। और आप चाहे तो इस वीडियो को अच्छे से ये पढ़ लेना दोस्तों, क्योंकि इसमें से शायद क्या पता कुछ आ जाए। उसके बाद सेकंड नंबर पे है दोस्तों हमारे पास मुदालियर शिक्षा आयोग। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन के अंदर हुई थी और इसके जो संस्थापक थे वो थे दोस्तों लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में इसकी स्थापना की गई थी। और इस आयोग को दोस्तों माध्यमिक शिक्षा आयोग भी कहा जाता है, ये हमें ध्यान में रखना जरूरी है। और इसकी स्थापना तेईस सितंबर उन्नीस सौ बावन को हुई थी। और इसने जो सुझाव दिए थे वो क्या दिए थे दोस्तों, इसने कहा था कि चार या पाँच वर्ष तक जो शिक्षा होनी चाहिए वो प्राइमरी शिक्षा होनी चाहिए और उसके बाद में सेकेंडरी शिक्षा को दो भागों में बांटना चाहिए। और सबसे पहले इन्होंने एमसीक्यू क्वेश्चन के बारे में, एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के बारे में इन्होंने बात की थी। उसके बाद में संख्यात्मक अंक देने की बजाय सांकेतिक अंक देने के लिए इन्होंने सुझाव दिया था। और उसके बाद जैसे इन्होंने के उद्देश्य क्या थे, उद्देश्य भी यहाँ पे हम देख लेते हैं। भारत की तत्कालीन माध्यमिक शिक्षा की स्थिति का अध्ययन करके उस पर प्रकाश डालना, विभिन्न प्रकार के माध्यमिक विद्यालयों का पारस्परिक संबंध यानी कि एक दूसरे के साथ कनेक्ट होने चाहिए, वो उनके एक दूसरे के साथ रिलेशन होने चाहिए। माध्यमिक शिक्षा का प्राथमिक शिक्षा, बेसिक तथा उच्च शिक्षा के साथ संबंध होना चाहिए, ये इन्होंने कुछ सुझाव दिए थे। और उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट आता है दोस्तों हमारे पास आता है डॉक्टर डी एस कोठारी आयोग। इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आए हैं दोस्तों। देखिए इसकी स्थापना सबसे पहले हमें ये ध्यान में रखना कि उन्नीस सौ चौंसठ के अंदर हुई थी और इसके अंदर जो इसके अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर दो डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी थे। इसका गठन दोस्तों स्कूली शिक्षा प्रणाली को नया आकार व नई दिशा देने के उद्देश्य से किया गया था। इस कोठारी आयोग, इसे दोस्तों कोठारी आयोग के नाम से भी जाना जाता है। इसकी जो मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों वो हम देख लेते हैं। आयोग ने स्कूली शिक्षा की गहन समीक्षा प्रस्तुत की, जो भारत के शिक्षा के इतिहास में आज के सर्वाधिक गहन अध्ययन माना जाता है। इस आयोग ने सबसे ज़्यादा फोकस किया था स्कूली शिक्षा के ऊपर दोस्तों, और ये क्वेश्चन भी आ चुका है हमारे में। मैं आप आगे आपको दिखाऊंगा कि जून में इसमें से कैसे क्वेश्चन आया है। कोठारी आयोग या राष्ट्रीय शिक्षा आयोग भारत का पहला शिक्षा आयोग था जिसने अपनी रिपोर्ट में सामाजिक बदलाव को ध्यान में रखते हुए कुछ ठोस सुझाव दिए थे। दोस्तों इसे हम राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के नाम से भी जानते हैं, ये भी हमें पता होना जरूरी है। और यह भारत का ऐसा पहला शिक्षा आयोग था दोस्तों जिसने अपनी रिपोर्ट में सामाजिक बदलावों को ध्यान में रखते हुए कुछ ठोस सुझाव दिए थे।
और मैं वीडियो में दिखाऊंगा आगे कि किस तरह से इसमें से क्वेश्चन आए हैं। आगे बात करते दोस्तों हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर पुनर्विचार उन्नीस उन्नीस सौ बानवे में एक सजग व मानवतावादी समाज के लिए शिक्षा का इस्तेमाल, इसे आचार्य राममूर्ति समिति भी कहा जाता है। इसमें कुछ ज़्यादा खास नहीं था दोस्तों। एम एम बी बूच समिति साल उन्नीस सौ नवासी के अंदर दूरस्थ शिक्षा माध्यम पर बनी पहली शिक्षा समिति, यानी कि डिस्टेंस एजुकेशन पे जो सबसे पहली समिति बनी थी वो थी दोस्तों एम बी बूच समिति थी। और उसके बाद दोस्तों जी राम रेड्डी समिति सन उन्नीस सौ बानवे के अंदर बनी थी, दूरस्थ शिक्षा पर केंद्रित परामर्श समिति थी। इन दोनों के अंदर ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। ये क्या थी दोस्तों, सेंट्रल थी। तो ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी समिति थी जो दूरस्थ शिक्षा पर केंद्रीय परामर्श समिति थी। ठीक है, तो ये हमें पता होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों एक और जो मोस्ट इम्पोर्टेंट हमारे पास आती है वो है प्रोफेसर यशपाल समिति। उन्नीस सौ बावन उन्नीस सौ बानवे में भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने एक राष्ट्रीय सलाहकार समिति का गठन किया। इसकी जो मुख्य बातें थी वो क्या थी दोस्तों, समिति को इस बात पर विचार करना था कि शिक्षा के सभी स्तरों पर विद्यार्थियों, विशेषकर छोटी कक्षा के विद्यार्थियों पर पढ़ाई के दौरान पड़ने वाले बोझ को कैसे कम किया जाए। ये देखिए दोस्तों, इसमें क्या कहा गया, ध्यान से पढ़िए। इसमें कहा गया था कि शिक्षा के सभी स्तरों पर विद्यार्थियों, विशेषकर छोटी कक्षा के विद्यार्थियों पर पढ़ाई के दौरान पड़ने वाले बोझ को कैसे कम किया जाए, इसके ऊपर विचार किया गया था। और ये क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों, काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और इसने क्या कहा था दोस्तों, यहाँ पे हमने काफ़ी चीज़ें लिखी हुई, आप यहाँ से आप आसानी से पढ़ सकते हैं, लेकिन हम इसके अंदर मेन मेन इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बातें पढ़ रहे हैं। दोस्तों समिति ने शिक्षा की तमाम मुश्किलों की जांच परख करते हुए लिखा, क्या लिखा वो हम देखते हैं। बच्चों के लिए स्कूली बस्ते के बोझ से ज़्यादा बुरा है न समझ पाने का बोझ। ये देखिए, इसे समझने की कोशिश कीजिए। ये कह रहे हैं कि बच्चों के लिए स्कूली बस्ते के बोझ से ज़्यादा कौन सा बोझ है, बच्चे के ना समझ पाने का बोझ। यानी कि बच्चे को अगर कुछ समझ में ही ना आए तो वो कितना बड़ा बोझ है। बस्ते का बोझ तो हैंडल कर सकता है जैसे तैसे करके, लेकिन ना समझ पाने पाने का जो बोझ है वो बहुत बड़ा है। समझ में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बच्चे को। और उसके बाद दोस्तों दो हज़ार पाँच में प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में ही राष्ट्र राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा की रूपरेखा बनाने के लिए एक राष्ट्रीय संचालन समिति का गठन किया गया। अब इसमें से भी क्वेश्चन आया दोस्तों, राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा की रूपरेखा बनाने के लिए किस समिति का गठन किया गया था, इस तरह से एक क्वेश्चन आया था दोस्तों, वो भी हम आपको दिखाएंगे। और इसमें जैसे मैंने आपको बताया भी इनकी और भी काफ़ी सारी चीज़ें जैसे यहाँ पे दी हुई है ब्लैक के अंदर, आप ये पढ़ लेना दोस्तों वीडियो रोक के।
और उसके बाद में दोस्तों फिलहाल यही रूपरेखा हमारी स्कूली शिक्षा की मार्गदर्शक बनी हुई है, ये भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। उसके बाद में दोस्तों नंबर एट पे रामलाल पारेख समिति, यह यह समिति दोस्तों बीएड पत्राचार के लिए बनाई गई थी। उसके बाद नौ पे है प्रोफेसर खैरमा लिंगदोह समिति, इसने दोस्तों पत्राचार बीएड अवधि चौदह माह तय की गई थी इसके दौरान। और प्रोफेसर आर टकवाले समिति, इसमें क्या क्या कहा गया था, सेवारत अध्यापकों हेतु पत्राचार में बीएड की बात कही गई थी। और उसके बाद जो मोस्ट इम्पोर्टेंट आती है दोस्तों वो है हमारे पास राष्ट्रीय ज्ञान समिति, और इसे द नेशनल नॉलेज कमीशन भी कहा जाता है। इसकी स्थापना हुई थी दो, दोस्तों 2005 में हुई थी। एक डायरेक्ट क्वेश्चन आया था कि राष्ट्रीय ज्ञान आयोग की स्थापना कब हुई थी, वो हमें बताना था। तो इस तरह से भी डायरेक्ट भी हमसे पूछ सकते हैं। तो इसकी जो मुख्य बातें थी वो हम देख लेते हैं दोस्तों। शिक्षा अर्थात सूचना व ज्ञान कैसे सब लोगों तक सुलभ हो, ज्ञान का संरक्षण कैसे हो, ज्ञान का विस्तार कैसे हो, वह अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचे तथा ज्ञान की गुणवत्ता कैसे बढ़े, इस आयोग का मुख्य उद्देश्य व कार्य थे। तो दोस्तों ये आ सकता है इस तरीके से क्वेश्चन पेपर में कि चार पांच लाइनें दे देंगे और कह देंगे निम्नलिखित में से ये कौन से आयोग के कार्य या उद्देश्य थे, तो ये हमें पता होना जरूरी है। राष्ट्रीय आयोग के कार्यों में शिक्षा के ऐसे स्वरूप को विकसित करना है जिसमें भारत की अमूल्य प्राचीन परंपरा व सांस्कृतिक धरोहर को सजोकर उसे नई पीढ़ी को सौंपा जा सके। अब देखिए इसके अंदर क्या कहा गया है दोस्तों, इसमें ये कहा गया कि इसका जो एक और मुख्य उद्देश्य था वो क्या था दोस्तों, भारत की अमूल्य प्राचीन परंपरा व सांस्कृतिक धरोहर को संजोकर उसे नई पीढ़ी को सौंपा जा सके, ये ये भी इसका एक मेन उद्देश्य था। तो ये चीज़ें हमें पता होना ज़रूरी है दोस्तों, और ये सारी चीज़ें आप एक बार पढ़ जरूर लेना। और इस आयोग ने अपनी एक रिपोर्ट में शिक्षा को व्यावसायिक शिक्षा व पेशेवर शिक्षा दो भागों में बांटने का सुझाव दिया था, ये चीज़ भी हमें पता होना चाहिए। और उसके बाद जो दोस्तों नंबर बारह पे जस्टिस जे एस वर्मा समिति आई थी 2012 के अंदर, शिक्षा की शिक्षकों की अक्षमता की समय समय पर जांच, यानी कि शिक्षक के अंदर कितनी एबिलिटी है उनकी जांच होनी चाहिए समय समय पर, ये इस जे एस वर्मा समिति ने कहा था। और फिर है दोस्तों राष्ट्रीय राष्ट्रीय शिक्षा नीति। अब ये देखिए ये 2017 के अंदर आई थी, इसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कहा जाता है। और इसका क्या कार्य था दोस्तों वो हम देख लेते हैं। इस समिति का गठन डॉक्टर के कस्तूरी रंजन की अध्यक्षता में हुआ था। भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा इसका गठन किया गया था। और इसके अंदर क्या है दोस्तों, इसके अंदर देखते हैं, इस समिति को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2017 का मसौदा तैयार करने की जिम्मेवारी दी गई थी। और और इसके अंदर जो मेन मेन बातें वो हम देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप वैसे पढ़ सकते हैं, यही चीज़ें हैं कि इसका गठन कब किया गया, किसने किया गया था, नॉर्मल बातें दोस्तों आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। और प्रोफेसर डीपी सिंह ने एक ऐसी समग्र शिक्षा की ज़रूरत पर विशेष बल दिया जो आधुनिक ज्ञान और प्राचीन बुद्धिमत्ता के बीच समुचित संतुलन स्थापित कर सके। यानी कि इसने एक मुख्य बात क्या कही थी दोस्तों, हमारा आधुनिक ज्ञान जो है वो प्लस में प्राचीन बुद्धिमत्ता, उन दोनों को मिला के हमें अच्छी शिक्षा नीति अपनानी चाहिए। और उसके बाद में और भी कई चीज़ें थी, आप यहाँ पे पढ़ लेना, बिल्कुल आसान दिया हुआ है। और उसके बाद में दोस्तों एक और जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है वो हम और देख लेते हैं, higher education commission of India. ये अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ है दोस्तों। इसके अंदर क्या कहा गया है, H R D minister H R D ministry is planning to introduce the Higher Education Commission of India H E C I will which is expected to replace U G C and A I C T E soon. इसके अंदर क्या कहा गया है दोस्तों कि ये जो UGC है और ए आई सी टी ई है, इन दोनों को ख़त्म करके एक कमीशन बना देना चाहिए, higher education commission of India. इन्होंने कहा है कि जो UGC है वो अच्छे तरीके से अपना काम नहीं कर पा रही है और ए आई सी टी ई है ये भी अपना काम अच्छे से नहीं कर पा रही है, तो इन दोनों को ख़त्म करके एक higher education commission of India बना देना चाहिए। अभी इस पे विचार चल रहा है दोस्तों, इस पे कोई अंतिम फैसला नहीं आया है। तो दोस्तों नंबर पंद्रह पर आते हैं हमारे पास प्रस्तावित राष्ट्रीय शिक्षा नीति या फिर इसको नई शिक्षा नीति 2019, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2019 के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंदर क्या है दोस्तों, इसमें हमारी एजुकेशन काफ़ी हद तक बदल जाएगी। इसके अंदर मुख्य रूप से चार भागों को सम्मिलित किया गया है। इसमें जो सबसे पहला भाग है इसके अंदर दोस्तों विद्यालय जो शिक्षा है उस पर ध्यान दिया गया है, दूसरे में उच्च शिक्षा, तीसरे में प्रौद्योगिकी यानी कि जो हमारी साइंस और टेक्नोलॉजी उस पर बात की गई है, चौथे में व्यावसायिक शिक्षा पर ध्यान दिया गया है। इसके अंदर जो मुख्य रूप से जो ध्यान दिया गया दोस्तों वो इस चीज़ पे दिया गया कि बच्चे की जिस चीज़ के अंदर रुचि है उसको उसी चीज़ के अंदर लेके जाना चाहिए, बच्चे की रुचि के रुचि के अनुसार उसमें पढ़ाना चाहिए उसको। और इसके अंदर जो मुख्य रूप से क्या बात है दोस्तों, वर्ष 2025 तक तीन वर्ष से छः वर्ष तक के उम्र के सभी बच्चों को निःशुल्क, सुरक्षित, उच्च गुणवत्तापूर्व और विकास के लिए उपयुक्त देखरेख और शिक्षा मुहैया कराने का लक्ष्य है। और इसके अंदर जो एक और मुख्य रूप से बात है वो है दोस्तों फॉर्मूला 5334 का फॉर्मूला। इस फॉर्मूले को हमें समझना ज़रूरी है, इसमें से क्वेश्चन आ सकता है। इसके अंदर क्या गया क्या किया गया है दोस्तों, नर्सरी से बारहवीं तक की पढ़ाई को पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार के फॉर्मूले में डिवाइड किया गया है। इसके अंदर क्या है हम देख लेते हैं। पाँच साल का पहला जो चरण है दोस्तों वो तीन से आठ वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए रखा गया है। इस इसे फाउंडेशन स्टेज कहा गया है। दूसरे चरण में दोस्तों तीन से पाँच तथा आठ से ग्यारह वर्ष के बच्चों के लिए इसे प्रिपरेटरी स्टेज कहा गया है। तीसरे चरण में दोस्तों कक्षा छः से आठ तक तथा ग्यारह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को इसमें शामिल किया गया है और इसे मिडिल स्टेज कहा गया है। चौथे चरण में दोस्तों नौवीं से बारहवीं तक और चौदह से अठारह वर्ष तक के बच्चों के लिए ये रखा गया है, इसे हम इसको सेकेंडरी स्टेज कहा गया है। तो ये हमारे लिए थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, शायद इसमें से कोई क्वेश्चन आ जाए तो आप इसे भी एक बार देख लेना। अब देखते दोस्तों, अब हमारे कुछ क्वेश्चन आए थे जून 2019 में और दिसंबर 2018 में। देखिए दोस्तों, ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 36। भारत में परीक्षा प्रणाली की समस्याओं पर विशेष बल निम्नलिखित रिपोर्ट में से किस रिपोर्ट का भाग है, ये हमें बताना है। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इसमें ये किसका भाग है। अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारे डी एस कोठारी आयोग था। इसने क्या कहा था, आयोग ने स्कूली शिक्षा की गहन समीक्षा प्रस्तुत की जो भारत के शिक्षा इतिहास में आज तक की सर्वाधिक गहन अध्ययन माना जाता है। यहाँ से आप देख सकते हैं कि इसने बहुत ज़्यादा स्टडी की थी। और इसे देखिए, कोठारी आयोग या फिर राष्ट्रीय शिक्षा आयोग भी कहा जाता है, ये उन्नीस सौ चौंसठ के अंदर आया था। और यही उस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए। अब देखिए इस क्वेश्चन में यही दिया हुआ है, भारत में परीक्षा प्रणाली की समस्याओं पर विशेष बल निम्नलिखित रिपोर्ट में से किस एक रिपोर्ट का भाग है वो हमें बताना है। इसमें जहाँ तक मेरा आइडिया है दोस्तों वो इसका आंसर आएगा हमारा ऑप्शन नंबर टू, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की रिपोर्ट उन्नीस सौ चौंसठ और छियासठ। देखिए इसका आंसर, ऑफिशियल आंसर हमें नहीं पता है क्या होगा इसका, लेकिन जहाँ तक मेरा आइडिया है इसका आंसर ऑप्शन नंबर टू होगा। अगर आपको इसका आंसर कुछ और लगता है तो वो आप हमें बता सकते हैं। और आगे क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, आगे है हमारे पास क्वेश्चन नंबर चालीस। इसके अंदर इन्होंने क्या दिया है, in post independence India which one of the following committee commission report deal with all level of education in India. सभी तरह की एजुकेशन लेवल के बारे में किसने बात की थी दोस्तों, वो हमें बताना है। इसके अंदर दिया है ऑप्शन नंबर थ्री कोठारी आयोग यानी कि कोठारी कमीशन। अब देखिए ये बात भी इसी के अंदर कही गई थी दोस्तों। अब ये बात भी दोस्तों कोठारी आयोग के अंदर की गई थी। आप एक बार दोबारा इसे पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ से अपना जो आंसर आएगा दोस्तों, इसका आंसर भी क्या आएगा, इसका आंसर हमारा ऑप्शन नंबर थ्री कोठारी कमीशन आएगा। इसका ऑफिशियल आंसर यही है दोस्तों यूजीसी का। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन है दोनों के दोनों सेम है। ये हमारी पिक है यानी कि इमेज है और ये टाइप किया हुआ है। देखिए इसके अंदर हम पढ़ने की कोशिश करते हैं कि the education commission of India that first took serious note of the problem brain drain was.
तो इसका आंसर दोस्तों इन्होंने ऑप्शन नंबर ए दिया है, the education commission of India. अब बात यहाँ पे ये समझ में नहीं आ रही दोस्तों, एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया तो यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन में ही दे रखा है, तो ये पूछ क्या रहे हैं यहाँ पे? या तो क्वेश्चन मार्क यहाँ पे डैश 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 होना था, या फिर ये होना था that commission that first took serious note of the problem brain drain, यानी कि इन्होंने कमीशन का नाम तो यहीं पे दे दिया और फिर दोबारा ये कमीशन का नाम पूछ रहे हैं। ये बात मेरे को समझ में नहीं आई दोस्तों, लेकिन इसका जो आंसर है ऑफिशियल आंसर यही है दोस्तों, the education commission of India. तो आगे हम देखते हैं दोस्तों, आगे हमारा कैसा क्वेश्चन है। आगे है दोस्तों, ये हमारा जून 2019 के अंदर आया था। द नेशनल नॉलेज कमीशन, राष्ट्रीय ज्ञान आयोग was was establish in which year, ये हमें बताना है। ये हमें पता है दोस्तों, ये 2005 में इसकी स्थापना हुई थी, मैंने आपको पीछे भी बताया था, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय ज्ञान आयोग, यहाँ पे हमने बात की थी, इसकी स्थापना 2005 में हुई थी और यही क्वेश्चन हमारा दोस्तों जून 2019 के अंदर आया था। तो देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन आते हैं, बस हमें थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।